अगर रोटी ये परांटी के साथ चट्मी मिल जाए तो फिर तो सबजी की भी जुरुवत नहीं होती हेलो एब्रीवन, वेलकम टू डिवाइन डिलेशस आप लोगों की स्पेशल डिमांड पर आज मैं बना रही हूँ गार्लिक चट्मी तो रेसेपी शुरू करें गार्लिक चट्मी बनाने के लिए लिए है मैंने 12-13 साबुत लाल मिर्ची जिसे मैंने करीब 2-3 घंटे पहले पानी में बिगो दिया था सोख करने से ये इसली पिस जाती है अब इसको मैं मिर्चियों को जो है वो अलग निकाल लोगी प्लेट के अंदर पानी जो है वो हमें इसको फेटना नहीं है बाद में हम इसको काम में ले लेंगे तो मिर्चिया जो है वो अच्छे से नरम हो गई है साथ में मैंने लिया है एक कप छिलेवे लसन तो लसन लेते समय ध्यान रखी कि जो कलिया आप ले रहे हैं लसन की जो गाठ है उसमें कलिया बड़ी-बड़ी हो तो इससे छीलने में आपको इजी रहे तो आप सबसे पहले हम इनको रोस्ट करेंगे तो मैंने एक ले लिया है पैन इसके अंदर मैं डाल रही हूँ वन टेबिल स्पून की करीब खॉयल तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक कप की करीब लसन जिसे हमें दीरे-दीरे रोस्ट करना है साथ में मैं डाल रही हूँ ये लाल मिर्ची एक अद्रक का टुकडा, एक चम्मच साबुद जीरा, एक बड़ा चम्मच, वन टेबिल स्पून साबुद धनिया और वन टी स्पून साबुद काली मिर्श अब इसको लगातार चलाते होए हमें दो से तीन मिनेट रोस्ट करना है रोस्ट करने से जो है कोई भी चीज लंबे समय तक चलती है और मुझे वैसे भी कोई भी चीज मसाले जो है कोई भी डिश बनाने से पहले उन्हें रोस्ट करना पसंद दे तो इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है और चीज भी बहुत जल्दी खराब नहीं होती आप चाहें तो वैसे भी आप बना सकते हैं गार्लिक चट्नी बट इस तरह से बनाएंगे तो लंबे समय तक आपकी चट्नी जो है खराब नहीं होगी पस दो से तीन लिलर तक इसको इसी तरह चलाते होएं रोस्ट करें मसाले जो है हमारे अच्छे से सिखने लगे हैं और गार्लिक की भी खुश्बू जो है वो मुझे आ रही है मिक्सर जो है अच्छे से रोस्ट हो गया है दो से तीन मिनट लगाता चलाते हो मैंने इसको रोस्ट किया है अब मैं इसकी फ्लेम को आफ कर दूँगी और अब हम इसे ठंडा करने के बाद मिक्सर में पीसेंगे तो अच्छे से ठंडा होने देते हैं इसको तो अभी अच्छे से ठंडा हो चुका है और लाल मिची जो है वो मैंने इसको अलग निकाल लिया है अब ये गार्लिक जो है वो इसके अंदर हम ट्रांसर कर देंगे जार के अंदर और इसको अच्छे से ग्राइंड करना है पर एक बार में थोड़ा सार दरदरा करके इसको ग एक दूचमज के करीब मैं इस प्लेट के अंदर निकाल रहे हूं। अब मैं इस के अंदर एट कर रहे हूं यह लाल मिर्ची। साथ में थोड़ा सा पानी जो जिसमें हमने इसको भिगुया था। आप अब एक बार इसको मिक्सी में अच्छे से बारिक पेस्ट बना लेंगे वापस मैंने वही पेल ले, इसमें डाल रहे हूं एक टेपिल स्पून के करीब ऑईल तो मैंने इसके मेरा डाल दिया है वन टी स्पून राई एंड वन टी स्पून के करीब जीरा स्पूच्चे से सौटे करेंगे साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा करी पत्ता इसको लगातार चलाएंगे अब इसके अंदर मैं एट कर रही हूँ थोड़ा सा हींग पाउडर साथ में मैं इसके अंदर एड कर रही हूँ यह जो डर्दरा पिसा हुआ लसन का पेस्थ था इसको भी इसके अंदर डाल रही हूँ इसको एक दू मिनिट हम चला लेंगे इसके अधिसाट डाल रहे हूं बारिक पिसावा पेस्ट अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे साथ में मिक्सी की जार में जो थोड़ा सा मसाला था उसमें पाने डाल के और वो भी मैं इसके अंदर एड़ कर रहे हूं अब इसको लगातार चलाते हो है हमें कुक करना है जब तक कि यह ओईल ना छोड़ने लगे तो करीब चार से पांच मिनिट तक इसको इसी तरह से हम चलाते हो पकाएंगे मैंने इसमें थोड़ा सा मसाला दरदरा करके इसलिए रखा था कि बारिक पेस्ट के साथ जब लसन के हलके हलके से थोड़े से पीसे आते हैं तो क्रंची से अच्छे लगते हैं साथ में मैं एट कर रहे हूँ एक चमज के करीब नमक अब इसको लो मीडियम फ्लेम पर लगाता चलाते हुए कुख करेंगे करीब दस मिनट इसको लगातार स्टर करते हुए मुझे हो गए है और यह अच्छे से कुख हो गया है इसको लगातार चलाना इसलिए जरूरी है जिससे जो नीचे पैन में चिपके ना क्योंकि जैसे इस पानी प्रेजूस होता जाता है और ओल उपर आता जाता है तो यह पैन में नीचे चिपक भी सकता है तो हल्दी पाउडर मैंने पहले नहीं डाला था, अब मैं स्टेंदर हाफ चमश हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, आप इसको पहले भी एड़ कर सकते हैं, लेकिन ये काफी देर तक मैंने इसको रोस्ट किया है, तो मैं इसको बाद में ही डालती हूँ, तो मसाले ने जो है, ये पैंच होना स्टार्ट कर दिया है, ओल चारो तरफ से निकल रहा है, अभी अच्छे से कुख हो चुका है, तो जितना देर आप इसको अच्छे से कुख करेंगे, उतना ही टाइम आपका चटनी जो है, वो लंबे टाइम तक चलेगी, अब पूरी किच में जो है, चटनी के खुश्बु चारो तरफ पैल रही है, ये अच्छे से कुख हो चुकी है, तो अब मैं गैस की फ्लेम जो है, उसको आफ कर दूँगी, और अब इस समय में इसके अंदर थोड़ा सा अमचुल का पाउडर एड कर रही हूँ, अब ये गरम ही है, तो इसम मिक्स कर लेंगे, और अब इसको ठंडा होते ही, हम किसी जार के अंदर भरके रख सकते हैं, तो मैंने इसको एक बोल के अंदर ट्रांसफर कर लिया है, तो हमारी माउथ वाटरिंग गार्लिक चटनी एकदम तयार है, जब अच्छे से ठंडी हो जाएगी, तो मैं इसको किसी एर टाइट कंटेनर के अंदर पैक करके फ्रिज में रख दोंगी, तो करीब एक महिने तक भी है खराब नहीं होगी, बिवाई डिलिशेस में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है,